गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी Gaytri mam. मैंने हम मिलकर जो दूसरा चैप्टर था पढ़ाया था, उसका मैंने मौखिक बनाया है, सोचा आप लोग को भेज दूं, आप लोग इसे शेयर कर लीजिएगा। मैं इसे एक एक करके बताती हूँ प्रश्नों को, आप ध्यान से सुनिए। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, मौखिक है बच्चों, ध्यान से। समय की पुकार क्या है? प्रश्न था कि समय की पुकार क्या है। पहला प्रश्न है समय की पुकार क्या है, तो उसका उत्तर है समय की पुकार है कि हम मिलकर रहें, मिलकर बोले और समान रूप से सोचें, यानी कि हमको हर काम को मिलजुल कर ही करना होगा, यही समय की पुकार है। दूसरा प्रश्न देख लें कि लड़ाइयाँ क्यों होती है। लड़ाइयाँ क्यों होती है? उसका उत्तर है कि लड़ाइयाँ तब होती है जब मनुष्य मिलकर नहीं रहते और अपना स्वार्थ साधते रहते हैं। जब व्यक्ति अपना स्वार्थ में आ जाता है तभी वो लड़ाइयाँ करता है, दुखी रहता है, अलग रहने की कोशिश करता है। तीसरा प्रश्न देख ले बच्चों, मनुष्य किस तरह का प्राणी है? मनुष्य किस तरह का प्राणी है? तो इसका उत्तर है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। मनुष्य एक सामाजिक प्राणी, मैंने आपको चैप्टर पढ़ाने के दौरान उसका सही से विवरण दिया था कि अरस्तु ने कहा था कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, क्योंकि अगर मनुष्य समाज में रहेगा तभी अपने जीवन को सही रूप से चल सही रूप से चला सकेगा, क्योंकि हमें समाज ही चलना, बोलना, खाना पीना, समाज की गतिविधियों को सिखलाता है, संस्कृतियों को सिखलाता है, कर्तव्यों को सिखलाता है। चौथा प्रश्न देखिए बच्चों कि समाज अच्छी तरह उन्नति कैसे करता है? समाज अच्छी तरह उन्नति कैसे करता है? तो उत्तर है इसका, समाज अच्छी तरह उन्नति बुद्धि बल के द्वारा, संत शक्ति के द्वारा कर सकता है। संत शक्ति का यहाँ पे मैंने बताया था आपको, ये जो संत शक्ति है यानी संगठन शक्ति, एकता की शक्ति, एक रहने की शक्ति, यही बताता है कि समाज अच्छी तरह उन्नति कैसे करेगा। समाज अच्छी तरह उन्नति बुद्धि बल के द्वारा, संत शक्ति के द्वारा कर सकता है। और पांचवा प्रश्न था कि मंथरा की बुरी सलाह के कारण क्या हुआ। मंथरा, आप यहाँ पे ये सोचेंगे कि बीच में मंथरा कहाँ से आ गया, तो हमारे जो निबंध हमने पढ़ाया था हम मिलकर रहे, उसी में छोटी छोटी कहानियों के दौरान महाभारत, रामायण, हमारे देश के सिपाही, पशु पक्षी, जीव जंतु सबके बारे में बताया था। तो उसी में एक महाभारत के एक कॉर्नर में भी एक छोटी सी कहानी थी मंथरा की, कि मंथरा ने किस तरह केकई को भड़काया था और किस तरह से उसे भरत के लिए राज और राम के लिए वनवास कहा था। मैंने उसमें आपको सही रूप से पढ़ाया था। उसी का ये प्रश्न बना था कि मंथरा की बुरी सलाह के कारण क्या हुआ था। तो मंथरा की बुरी सलाह के कारण क्या हुआ था कि केकई ने मंथरा की बुरी सलाह के अनुसार काम किया तो अपने पति दशरथ के साथ पुत्र भरत को भी खो दिया और समाज में छवि भी धूमिल हो गई। समाज में धूमिल यहाँ पे, अब धूमिल का अर्थ ये न मत समझना है कि क्या लिख दी मैम। धूमिल का अर्थ होता है धुंधला होना, समाज में उसकी छवि खराब होना। ये मैंने मौखिक प्रश्न आप लोग को समझा दिया है। दूसरा का आप लोग इसे फेयर कर लेना। नेक्स्ट क्लास में मैं आप इसका दीर्घोत्तरीय बताऊँगी। तब तक के लिए आप लोग ध्यान से पढ़ें। स्कूल से आने वाले जितने भी आप लोगों को वीडियो मिलते हैं, उसे सही से पढ़िए, अपना ध्यान रखिए, घर में रहिए और अपनी मम्मी पापा की भी बातों को मानिएगा। ठीक है बच्चों, बाय।